सारन वासियों को छट की शुब कामना है और ये छट पर जो सुर्य भगवान की प्रास्टना के लिए अपने मनों कामना को पूरा कराने के लिए अपने परिवार के लिए सुक्ष मिर्धी के लिए हमारे घर में सब लोग इस पर्व को करते हैं सब को एक बार अगले स्पावन पर्व के लिए बहुत बहुत शुक्त कामना है सारन जिला में तीन चार प्रवुख नदियां हैं जो इस जिलों को चारों करव से खेरती हैं गंगा है, घंडक है, सर्जू है, खाकरा है और इसलिए बहुत लोग चट पर बनाने नदी किनारे जाते हैं आज भी मैंने जब निरिक्षन किया तो बहुत सारे स्थानों पर हमने देखा कि बहुत नदी का धार तेज है मैं शुर्धानों से यह आग्रह करूंगा कि नदी में प्रवेश करने से पहले ध्यान दे और जिला साशन से मैंने आग्रह किया है कि हर जगा गोता खोर हो छट की ववस्था हो, सुरक्षा हो और बहुत सारे वॉलंटियर्स जो नौजवान हैं जिला भर में उसकी तैयारी कर रहे हैं उनको दी मेरा पूरा समर्थन जो नदी के घाट पर नहीं जाते हैं वो तलाब में जाते हैं गाव के तलाब में जाते हैं इसमें बहुत साब्धानी बढ़ती जाए जैसा कि मैंने अमनौर में भी रोगों को बताए कि अमनौर तलाब की गहराई बहुत जादे हैं और उसमें बास बल्ले की विवस्ता की गई हैं, वॉलन्टीर्स लगाए गए हैं, गोता खोर लगाए गए हैं और ऐसे जिला बरके सारम के भवे धर्ती पर, बिहार के भवे धर्ती पर, बिहार के मानिये मुखी मंतरी दीशिमार जी के तरफ से, देश के पंधान मंतरी श्री नदेनर मोदी जी के तरफ से, और मैं अपनी तरफ से सारम की धर्ती पर इस छट पर में आप सब को बहुत बहुत बख़ए कुए